हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel rewantraj mathematics में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे reet भर्ती 2020 से संबंधित हिंदी शिक्षण की 30 महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में, जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं वीडियो को। आज का अपना पहला प्रश्न है, भाषा के मुख्य कौशल कौन से हैं? दोस्तों, भाषा के मुख्य कौशल चार होते हैं, सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना। तो उपयुक्त सभी का जो ऑप्शन है डी ऑप्शन पहले का सही हो जाएगा। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट प्रश्न है, भाषा के मुख्य तत्व होते हैं। दोस्तों, भाषा के मुख्य तत्व कौन कौन से होते हैं? ध्वनि भी होता है, संकेत भी होता है और चिन्ह भी होता है। तो डी उपयुक्त सभी का ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। दोस्तों, अगला प्रश्न है, बालक को भाषा शिक्षण की शिक्षा देने का माध्यम होना चाहिए। बालक को भाषा शिक्षण की शिक्षा देने का माध्यम होना चाहिए आपके प्रा सॉरी मातृभाषा। जी हाँ दोस्तों, भाषा शिक्षण सबसे पहले मातृभाषा के रूप में दिया जाता है तो बालक को ज़्यादा समझ में आता है, तो बी ऑप्शन से हो जाएगा तीसरे प्रश्न का। अगला है, मातृभाषा का अर्थ क्या है? दोस्तों, मातृभाषा का अर्थ होता है जो परिवार में बोली जाती है वो भाषा भी, माँ की भाषा भी और पिता की भाषा भी, यानी उपयुक्त सभी का ऑप्शन सुटेबल हो जाएगा इसमें चौथे में। अगला है, मातृभाषा का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? मानसिक विकास करना, शारीरिक विकास करना, बौद्धिक विकास करना। तो उपयुक्त सभी का ऑप्शन सही हो जाएगा। मातृभाषा के द्वारा सारे विकास संपन्न होते हैं। अगला है, मातृभाषा की मुख्य शिक्षण विधि क्या है? तो मातृभाषा जो है अनुकरण विधि के द्वारा सर्वाधिक सीखी जा सकती है, तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा छठे का। अगला है, भाषा अधिगम के कारक होते हैं, तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा। भाषा विज्ञान भी होता है, व्याकरण भी होता है और भाषा कौशल भी होता है, तो भाषा अधिगम के सारे कारक सही है, तो डी ऑप्शन सही है। शिक्षण अधिगम प्रबंधन प्रत्यय के प्रवर्तक कौन है? तो दोस्तों आई के डेविस जो है वो शिक्षण अधिगम प्रबंधन के प्रत्यय के प्रवर्तक है। दोस्तों याद रखना है नाम आई के डेविस, चौथा ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, शिक्षा के उद्देश्यों का वर्गीकरण किसने किया? तो दोस्तों शिक्षा के उद्देश्यों का वर्गीकरण सबसे पहले बी एस ब्लूम ने किया। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो सी ऑप्शन नब्बे का राइट आंसर होगा। दोस्तों अगला प्रश्न है, शिक्षा के उद्देश्यों का वर्गीकरण किसने किया? तो ज्ञानात्मक, भावात्मक, क्रियात्मक तीन रूप से है ये शिक्षा के उद्देश्य, तो डी ऑप्शन से हो जाएगा उपयुक्त सभी। अगला है, सूक्ष्म से स्थूल की ओर शिक्षण सूत्र की पालना किस विधि में स्पष्ट दिखाई देती है? सूक्ष्म से स्थूल की ओर व्याख्या विधि में, सॉरी निगमन विधि में जो है स्पष्ट रूप से दिखाई देती है, तो बी ऑप्शन से हो जाएगा। चलिए दोस्तों अगला है, प्रयोगशाला में कार्य करते समय विद्यार्थी किस विधि का अनुसरण करते हैं? तो आगमन विधि का अनुसरण करते हैं। तो प्रयोगशाला में जो भी विधि काम आती है उसे आगमन विधि के द्वारा ही पढ़ाया जाता है, तो ए ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला है, प्राथमिक कक्षाओं में विद्यार्थियों के लिए कौन सी विधि आपकी दृष्टि से उत्तम है? तो प्राथमिक कक्षाओं में जो है आगमन विधि का प्रयोग किया जाना चाहिए, तेरहवें का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला है हिंदी भाषा में स्वरों की संख्या कितनी होती है? तो हिंदी भाषा के अंदर स्वरों की संख्या होती है ग्यारह। अगला प्रश्न है हिंदी भाषा में मूल व्यंजनों की संख्या होती है, तो हो जाएगा राइट आंसर तैतीस। भाषा की प्रथम सार्थक इकाई, दोस्तों इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है, यहाँ पूछा गया है सार्थक, और सार्थक इकाई में शब्द यहाँ पे सबसे पहली इकाई होती है, तो शब्द राइट आंसर बी हो जाएगा। अगला है गद्य साहित्य का मुख्य प्रकार या स्वरूप है, तो गद्य साहित्य का मुख्य प्रकार है सर्जनात्मक गद्य, तो ए ऑप्शन सत्रहवें का सही हो जाएगा। अगला है गद्य शिक्षण की मुख्य विधि कौन सी है? तो उद्बोधन विधि के द्वारा भी गद्य पढ़ाया जा सकता है, प्रवचन के द्वारा भी पढ़ाया जा सकता है और स्पष्टीकरण के विधि द्वारा भी पढ़ाया जा सकता है, तो उपयुक्त सभी अठारहवें का डी आंसर होगा। नेक्स्ट है माध्यमिक स्तर पर गद्य शिक्षण की विधि प्रयोग में ली जाती है, तो माध्यमिक स्तर पर प्रश्नोत्तर विधि का प्रयोग किया जाता है, तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला है व्याकरण शिक्षण की मुख्य विधि कौन सी है? तो आगमन निगमन विधि के द्वारा व्याकरण पढ़ाई जा सकती है, मुख्य विधि यही है, तो बीसवें का सी उत्तर होगा। दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर करें। इक्कीसवां प्रश्न है गद्य शिक्षण की प्रभावशाली शिक्षण प्रविधि कौन सी है? तो प्रभावशाली शिक्षण विधि है स्पष्टीकरण विधि। जी हाँ दोस्तों, बी ऑप्शन से हो जाएगा इक्कीसवें का। अगला दोस्तों प्रश्न है कविता का अर्थ है, कविता का अर्थ है रागात्मक वृत्तियों का संशोधन करना, जी हाँ। जीवन की समालोचना, जी हाँ। संगीता संगीतात्मक विचार अभिव्यक्ति और उपयुक्त सभी, तो उपयुक्त सभी का ऑप्शन डी जो है वो बाईसवें का राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है दोस्तों कविता शिक्षण का उद्देश्य होता है स्वस्थ मनोविनोद, जी हाँ। स्मृति शक्ति का विकास बिल्कुल सही है। कल्पना शक्ति का विकास करना, तो उपयुक्त सभी का ऑप्शन डी यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला है कविता शिक्षण की मुख्य विधि है, तो कविता शिक्षण की व्याख्या विधि भी होती है, प्रश्नोत्तर विधि भी होती है और गीत अभिनय के द्वारा भी कविता पढ़ाई जा सकती है, तो उपयुक्त सभी का ऑप्शन सही हो जाएगा चौबीसवें का डी। अगला है व्याकरण शिक्षण का उद्देश्य नहीं है, व्याकरण शिक्षण का उद्देश्य ज्ञान प्राप्त करना होता है, कौशल होता है और ज्ञानोपयोग होता है, लेकिन मनोरंजन व्याकरण शिक्षण का उद्देश्य नहीं है, तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला है व्याकरण शिक्षण की प्रवृत्ति है, तो व्याकरण शिक्षण की साहित्यिक प्रवृत्ति भी होती है और व्यावहारिक भी होती है, तो दोनों सी ऑप्शन सही हो जाएगा, उपयुक्त तो दोनों साहित्यिक और व्यवहारिक। अगला है भाषा शिक्षण का मूल आधार होता है, तो भाषा शिक्षण का मौखिक और लिखित दोनों रूप होते हैं, तो सी ऑप्शन से हो जाएगा सत्ताईसवें का। अगला है देखो और लिखो शिक्षण विधि प्रयुक्त करते हैं किसमें? मौखिक रचना में, निबंधात्मक निबंध रचना में या शुद्ध अभिव्यक्ति में, तो यहाँ पर हो जाएगा निबंध रचना में इसका प्रयोग किया जाता है।
अगला है दोस्तों, द्वितीय भाषा शिक्षण की विधि है। द्वितीय भाषा शिक्षण की विधि कौन सी है? अनुवाद विधि। जी हाँ दोस्तों, बी ऑप्शन से हो जाएगा। और आज की क्लास का अंतिम प्रश्न, द्वितीय भाषा शिक्षण का विषय कौन सा है? तो दोस्तों अभ्यास करना, ध्वनियों का बोध, शुद्ध उच्चारण, उपयुक्त सभी। तो उपयुक्त सभी का ऑप्शन तीसवें का राइट आंसर होगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करें। दोस्तों ये आप अपना reet से संबंधित बारहवां वीडियो था। इस प्रकार के सभी वीडियो पाने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक को देखें, वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नए पेपर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।